ओम शांति ओम शांति आज 29 जून 2014 देन शनीवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महवा क्यों को मीठे बच्चे शरीर सहित जो कुछ भी देखने में आता है यह सब विनाश होना है तुम आत्माओं को अब घर लोटना है इसलिए पुरानी दुनिया को भूल जाओ प्रश्ण तुम बच्चे किन शब्दों में सभी को बाप का मैसेज सुना सकते हूँ उत्तर सभी को सुनाओ कि बेहत का बाप बेहत का वर्सा देने आया है अब हद के वर्से का समय पूरा हुआ अर्थात भगती पूरी हुई अब रावन राजिसमाप्त होता है पाप आया है तुम्हें रावन पाँच विकारों की जेल से छुडाने ये पुर्शोत्तम संगम युग है इसमें तुम्हें पुर्शार्थ कर दैवी गुणों वाला बनना है सिर्फ पुर्षोत्तम संगम यूग को भी समझ लें तो स्थिती श्रेष्ट बन सकती है ओम शान्ते अब रुहानी बच्चे क्या कर रहे हैं? अव्यभीचारी याद में पैठे हैं एक होती है अव्यभीचारी याद, दूसरी होती है व्यभीचारी याद अव्यभीचारी याद अथ्वा, अव्यभीचारी भगती जब पहले शुरू होती है तो सब शिव की पूजा करते हैं उचते उच भगवान वही है, वह बाप भी है, फिर शिक्षक भी है पढ़ाते हैं, क्या पढ़ाते हैं? मनुष्य से देवता बनाते हैं देवता से मनुष्य बनने में तुम बच्चों को 84 जर्म लगे हैं और मनुष्य से देवता बनने में एक सेकिन लगता है यह तो बच्चे जानते हैं, हम बाप की याद में बैठे हैं वह हमारा टीचर भी है, सत्गुरू भी है योग सिखाते हैं कि एक की याद में रहो वे खुद कहते हैं हे आत्माओं हे बच्चे देह के सब सम्मंध छोगो अब वापिस जाना है ये पुरानी दुनिया बदल रही है अब यहां रहना नहीं है पुरानी दुनिया के विनाश लिए ही यह बारुदादी बनाए हुए है नैचुरल क्लेमेटीज भी मदद करती है विनाश तो होना है जरूर तुम पुर्शोतम संगम युगपर हो ये आत्मा जानते है हम अभी लोट रहे हैं इसलिए बाप कहते हैं इस पुरानी दुनिया पुरानी देह को भी छोड़ना है देह सहित जो भी इस दुनिया में देखने में आता है यह सब विनाश हो जाना है शरीर भी खत्म होना है अब हम आत्माओं को घर लोटना है लोटने विगर नई दुनिया में आ नहीं सकेंगे अब तुम पुर्शोत्म बनने का पुर्शार्थ कर रहे हो पुर्शोत्म है यह देवता है सबसे उँच ते उँच है निराकार बाब फिर मनुष्य स्रेश्टी में आओ तो इसमें है उँच देवता वे भी मनुष्य हैं परंतु दैवी गुणों वाले फिर वही आसुरी गुणों वाले बनते हैं अब फिर आसुरी गुणों से दैवी गुणों में जाना पड़े सत्युग में जाना पड़े किसको तुम बच्चों को तुम बच्चे पढ़ रहे हो औरों को भी पढ़ाते हो सिर्फ बाप का ही मैसेज देना है बेहद का बाप बेहद का वर्सा देने आए हैं अब हद का वर्सा पूरा होता है बाप ने समझाया है पांच विकारों रूपी रावन की जेल में सब मनुष्य हैं सब दुखी ही उठाते हैं सुखी रोटी मिलती है बाप आकर के सब को रावन की जेल से छुड़ाए सदा सुखी बनाते हैं बाप के सिवाई मनुष्य को देवता कोई बना न सके तुम यहां बैठे हो मनुष्य से देवता बनने के लिए अभी है कल यूग बहुत धर्म हो गए हैं तुम बच्चों को रचता और रचना का परिचय खुद बाप बैठ देते हैं तुम सिर्फ इश्वर परमात्मा कहते थे तुम को यह पता नहीं था कि वह बाप भी है टीचर भी है और गुरू भी है उनको कहा जाता है सत्गुरू अकाल मूर्थ भी कहा जाता है तुम को आत्मा और जीव कहा जाता है वह अकाल मूर्थ इस शरीर रूपी तख्त पर बैठे हैं वे जन्म नहीं लेते हैं, तो वे अकालमूर्थ बाप बच्चों को समझाते हैं, मेरा अपना रत नहीं है, मैं तुम बच्चों को पावन कैसे बनाओ, मुझे तो रत चाहिए न, अकालमूर्थ को भी तक्त तो चाहिए, अकाल तक्त मनुशे का होता है, और कोई का नहीं होता तुम्हर एक को तक्त चाहिए अकाल मूत आत्मा यहां विराजमान है वह सभी का बाप है उनको कहा जाता है महाकाल वह पुनर जनम में नहीं आते हैं तुम आत्माई पुनर जनम में आती हो मैं आता हूँ कल्प के संगम युगे पक्ती को रात ज्यान को दिन कहा जाता है यह पक्का याद करो उक्य हैं ही दो बाते अल्फ और बे बाप और बादिशाही बाप आकर बादिशाही देते हैं और बादिशाही के लिए पढ़ाते हैं इसलिए इसको पाठशाला भी कहा जाता है भगवानू वाच भगवान तु है निराकर उनका भी पाठ होना चाहिए वह है उच ते उच भगवान उनको सभी याद करते हैं आप कहते हैं ऐसा कोई मनुशे नहीं होगा जो भगती मार्ग में याद ना करता हूँ दिल से ही सब पुकारते हैं हे भगवान हे लिबरेटर और गौड फादर क्योंकि वह है सभी आत्माओं का फादर जरूर बेहद का ही सुख देंगे हद का बाप हद का सुख देते हैं कोई को पता नहीं अब बाप आए हैं कहते हैं बच्चों और संग तोड मुझ एक बाप को याद करू ये भी बाप ने बताया है तुम देवी देवता नई दुनिया में रहते हो वहां तो अपार सुख है उन सुखों का अंत नहीं पाया जाता है नए मकान में सदेव सुख होता है पुराने में दुख होता है तब तो बाप बच्चों के लिए नया मकान बनवाते हैं बच्चों का बुद्धियोग नए मकान में चला जाता है ये तो हुई हद की बात अ तुम संगम युग पर हो, कल युग की तरफ भी देख सकते हो, सत्युग की तरफ भी देख सकते हो, तुम संगम युग पर साक्षी हो देखते हो, परदर्शनी में अत्वा म्यूजिम में आते हैं, तो वहां भी तुम संगम पर खड़ा कर दो, इस तरफ है कल युग, उस तर वाला नहीं आता है सिर्फ तुम ही पहले-पहले आते हो अभी तुम स्वर्ग में जाने का पुर्शार्थ कर रहे हो पावन बनने के लिए ही मुझे पुकारा है कि हे बाबा हमको पावन बनाकर पावन दुनिया में ले चलो ऐसे नहीं कहते कि शांती धाम में ले चलो परमधाम को कहा जाता है स्वीट हो अभी हमको घर जाना है जिसको मुक्ती धाम कहा जाता है जिसके लिए ही सन्यासियादी शिक्षा देते हैं वे सुख धाम का ज्यान दे नहीं सकते वे है नीवरती मार्ग वाले तुम बच्चों को समझाया गया है कौन-कौन धर्म कब-कब आते हैं मनुष्य स्रिष्टी रूपी जाड में पहले-पहले फाउंडेशन तुम्हारा है बीज को कहा जाता है व्रक्षपती बाप कहते हैं मैं व्रक्षपती उपर में निवास करता हूं अब जाड एक दम जड़ जड़ी भूत हो जाता है तब मैं आता हूँ देवता धर्म स्थापन करने बैन्यन ट्री का बड़ा वंडर्फुल जाड है बिगर फाउंडेशन बाकी सारा जाड खड़ा है इस बेहत के जाड में भी आदी सनातन देवी देवता धर्म है नहीं बाकी सब धर्म खड़े हैं तुम मूल वतन निवासी थे यहां पार्ट बजाने आए हो तुम बच्चे आल राउंड पार्ट बजाने वाले हो इसलिए 84 जन्म है मैक्सिमम फिर मिनिमम एक जन्म मनुष्य फिर कह देते है 84 लाख जन्म वे भी किसके होंगे यह भी समझ नहीं सकते बाप आकर तुम बच्चों को समझाते हैं 84 जन्म तुम लेते हो पहले पहले मेरे से तुम भी छुड़ते हो सत्यूगी देवताएं ही पहले होते हैं तो शांतिधाम अलग हुआ ना बाकी दुनिया तो यही है पार्ट यहां बजाते हैं नई दुनिया में सुख का पार्ट पुरानी दुनिया में दुख का पार्ट बजाना पड़ता है सुख और दुख का यह खेल है वह है राम राज्य दुनिया में कोई भी मनुष्य यह नहीं जानते किस रिष्टी का चक्र कैसे फिरता है ना रचियता को ना रचिना के आदी मद्य अंत को जानते है ग्यान का सागर एक बाप को ही कहा जाता है रचियता और रचिना के आदी मध्य अंत का ग्यान कोई शास्त्र में है नहीं मैं तुम को सुनाता हूँ फिर यह प्राय लोप हो जाता है सत्यूग में यह रहता नहीं भारत का ही प्राचीन सहज राजयोग गया हुआ है गीता में भी राजयोग नाम आता है बाप तुम्हें राजयोग सिखला कर राजाई का वर्सा देते हैं बाकी रचिना से वर्सा मिलना सके वर्सा मिलता ही है रचिता बाप से हर एक मनुष्य क्रियेटर है बच्चों को रचिते हैं वह हैं हद के ब्रह्मा यह हैं बेहत के ब्रह्मा वेह निराकार आत्माओं के पिता वेह लोकिक पिता फिर यह है प्रजा पिता प्रजा पिता कब होना चाहिए क्या सत्यूग में नहीं पूर्शोत्तम संगम युग पर होना चाहिए मनुश्यों को यह भी पता नहीं है कि सत्यूग कब होता है उन्होंने तो सत्यूग कल्यूग आदी को लाखो वर्ष दे दिये है बाप समझाते हैं बारा सो पचास वर्ष का एक यूग होता है 84 जन्वों का भी हिसाब चाहिए ना सेड़ी का भी हिसाब चाहिए ना हम कैसे उतरते हैं पहले पहले फाउंडेशन में हैं देवी देवता उनके बाद फिर आते हैं इसलामी बहुत ही बाप ने जाड का राज भी बतलाया है बाप के सिवाए तो कोई सिखला ना सके तुमको कहेंगे यह चितरादी कैसे बनाएं किसने सिखाया बोलो बाबा ने हमें ध्यान में दिखाया फिर हम यहाँ बनाते हैं फिर उनको बाप ही इस रत में आकर करेक्ट करते हैं कि ऐसे ऐसे बनाओ खुद ही करेक्ट करते हैं श्री क्रश्न को शाम सुन्दर कहते हैं परन्तु मनुष्य तो समझ नहीं सकते कि क्यों कहा जाता है यह वैकुंट का मालिक था तो गोरा था फिर गावडे का छोरा सावरा बना इसलिए उनको ही शामसुंदर कहते हैं यही पहले आते हैं तत्त्त्वम इन लक्ष्मी नारायन की राजाई चलती है आदी सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कौन करते हैं यह भी किसी को बता नहीं है भारत को भी भुलाए हिंदुस्तान के रहवासी हिंदु कह देते हैं मैं भारत में ही आता हूँ भारत में देवताओं का राज्य था जो अब प्राय लोप हो गया है मैं आता हूँ फिर से स्थापना कर पहले पहले है ही आदि सनातन देवी देवता धर्म यह जाड व्रद्धी को पाता रहता है नए नए पत्ते मठ पंथ पिछाड़ी में आते हैं तो उनकी भी शोबा हो जाती है फिर अंत में जब सारा जाड जड़ जड़ी भूत अवस्था को पाता है तब फिर मैं आता हूँ यदा यदा ही धर्म से आत्मा अपने को भी नहीं जानती तो बाप को भी नहीं जानती अपने को भी गाली देते बाप को और देवताओं को भी गाली देते रहते हैं तमों प्रधान बे समझ बन जाते हैं तब मैं आता हूँ पतित दुनिया में ही आना पड़े तुम पुरुष भी हैं लेकिन मेज्योरिटी माताओं की है इसलिए बाप माताओं की महिमा करते हैं बाप आकर तुमको इतनी महिमा लाइक बनाते हैं अच्छा मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता भाप दादा का याद प्यार और गूड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते धारना के लिए मुखे सर अपार सुखों की दुनिया में चलने के लिए संगम पर खड़ा होना है साक्षी हो सब कुछ देखते हुए बुद्धी योग नई दुनिया में लगाना है बुद्धी में रहे अभी हम वापिस घर लोट रहे हैं सभी को जियदान देना है मनुष्य से देवता बनाने की सेवा करनी है बेहत के बाप से पढ़कर दूसरों को पढ़ाना है बाग्यवान आत्मा भव सदा श्रेष्ट समय प्रमान श्रेष्ट कर्म करते वह वह के गीत गाने वाले बाग्यवान आत्मा भव अब बाप ददा की वर्दान को विस्तार में समझेंगे इस श्रेष्ट समय पर सदा श्रेष्ट कर्म करते वह वह के गीत मन से गाते रहो वह मेरा श्रेष्ट कर्म या वह मेरा श्रेष्ट कर्म सिखलाने वाले बाबा तो सदा वह वह के गीत गाओ कभी गलती से भी दुख का नजारा देखते भी हाई शब्द नहीं निकलना चाहिए वह ड्रामा वह और वह बाबा वह बना दो तो कोई भी हलचल में अचल अडोल रहेंगे।